गोपालगंज में कुल तीन लाख इकतीस हजार इक्कीस वोटर हैं। इसमें से इक्यावन दशमलव अड़तालीस फीसदी लोगों ने अपने मतदान के अधिकार का प्रयोग किया है। गोपालगंज में सबसे अधिक मुस्लिम मतदाता हैं, इनकी संख्या करीब पैंसठ हजार है। इसके बाद सबसे अधिक उनचास हजार के करीब राजपूत मतदाता हैं, सैंतालीस हजार यादव, अड़तीस हजार वैश्य तो करीब पैंतीस हजार ब्राह्मण मतदाता भी है। कोयरी कुर्मी वोटर भी करीब सोलह हजार हैं। ग्यारह हजार के करीब भूमिहार वोटर है, जिन्होंने अपने महत्वपूर्ण वोट दिए हैं, जिसका फैसला थोड़ी देर के बाद होने वाला है। पूर्व मंत्री सुभाष सिंह के निधन के बाद गोपालगंज सदर विधानसभा खाली होने के बाद बीजेपी ने उनकी पत्नी कुसुम देवी को उम्मीदवार बनाया है। कुसुम देवी को यहां पर सहानुभूति वोट की आस है। बीजेपी ने भी इसी उम्मीद से कुसुम देवी को उम्मीदवार बनाया है। वहीं आरजेडी ने इस क्षेत्र से मोहन प्रसाद गुप्ता को उम्मीदवार बनाया है। इस क्षेत्र से कुल नौ उम्मीदवार मैदान में हैं। गोपालगंज विधानसभा उपचुनाव में अपनी जीत के लिए सभी प्रत्याशी मैदान में सक्रिय हैं। LALUYADAV के साले साधु यादव ने अपनी पत्नी इंदिरा यादव को चुनाव में उतारकर मुकाबले को दिलचस्प बना दिया है। वहीं एआईएमआईएम के प्रत्याशी ने भी अपना दावा मजबूत किया है। ऐसे में मुकाबला दिलचस्प बना हुआ है। पिछले सत्रह सालों से बाहुबली नेता अनंत सिंह लगातार जीतते आ रहे हैं। चार बार से इस सीट पर बाहुबली विधायक अनंत सिंह चुनाव जीतते रहे हैं। कोर्ट से सजा होने के बाद अनंत सिंह को विधायकी छोड़नी पड़ी तो राजद ने अनंत सिंह की पत्नी नीलम देवी को उम्मीदवार बनाया है। वहीं बीजेपी ने अपनी तरफ से ललन सिंह की पत्नी सोनम देवी को उम्मीदवार बनाया। मोकामा उपचुनाव में छह उम्मीदवार मैदान में है। मुख्य मुकाबला राजद से पूर्व विधायक अनंत सिंह की पत्नी नीलम देवी और भाजपा से ललन सिंह की पत्नी सोनम देवी के बीच है। जुड़ो दीक्षांत से, करो फ्री खुद को स्ट्रेस से। गूगल प्ले स्टोर से दीक्षांत ऐप डाउनलोड कर अपने स्टडी को बनाओ आसान और मजेदार। दीक्षांत देता है topic wise video with animated visuals and concept wise study materials.